हेलो नमस्ते दोस्तों, Anirudh Academy में आपका स्वागत है। यदि आपको history एकदम बेसिक से पढ़नी है तो मैंने प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। दोस्तों, जब हम नंद डायनेस्टी पढ़ रहे थे तो मैंने आपको बताया था Alexander the great सिकंदर के बारे में। आज हम उन्हीं के बारे में पढ़ेंगे। alexander की बात करें दोस्तों, alexander ग्रीक रोमन रूलर हुआ करते थे और इनके फादर का नाम फिलिप द्वितीय था। alexander तृतीय भी इनको बोलते हैं और ये कहाँ के थे? ये मैसेडोनिया के थे। इनका जन्म 356 बीसी के टाइम पर हुआ था और बहुत ही कम उम्र में 323 बीसी के टाइम पर इनकी मृत्यु हो गई थी। केवल मैसेडोनिया का ही नहीं बल्कि one of the greatest king पूरी दुनिया का इन्हें माना जाता है। और डायनेस्टी थी आर्गेट नाम की डायनेस्टी इनकी हुआ करती थी। एशियन ग्रीक सिटी थी एक पेला नाम की, वहाँ पे इनका बॉर्न हुआ था, जन्म हुआ था। मात्र 20 साल की उम्र में ये किंग बन गए थे क्योंकि फिलिप की मृत्यु हो गई थी। एरिस्टोटल का नाम तो सुना ही होगा आपने। एरिस्टोटल कौन थे? ये गुरु ऑफ alexander हुआ करते थे। alexander ने इनको काफ़ी कुछ सिखाया था, जैसे कि यहाँ पर विष्णुगुप्त ने चंद्रगुप्त मौर्य को सिखाया था, वैसे ही उन्होंने सिकंदर को काफ़ी टाइम तक ट्रेन किया था। 10 साल तक alexander ने अपने कैंपेन किए, बहुत अलग-अलग जगह पर गए और बहुत अलग-अलग राजाओं को हराया। मतलब इसने बहुत बुरी रेल बनाई थी सबकी। मतलब ऐसा था, मेडिटेरियन सी के अंदर एक एम्पायर हुआ करता था, चारों तरफ से समुद्र से घिरा। उसने वो भी एम्पायर तक को नहीं छोड़ा था, जीत के आया था। वहीं उसने शिप बनाए, बोट बनाए, सब कुछ बनाया, अटैक किया और जीत के वापस भी आया। alexander का दोस्तों एक घोड़ा भी बहुत फेमस है, ब्यूसेफेलस। वो इसका हॉर्स था, काफ़ी पावरफुल माना जाता था। यहाँ पे कौन सी बैटल हुई थी? पोरस वर्सेस alexander के बीच में। इस युद्ध को जो डेट मानी जाती है वो 326 बीसी के आसपास की है, जो मानी जाती है alexander वर्सेस किंग पोरस के बीच में। झेलम रिवर है, वहीं पर इसका युद्ध हुआ था, इसीलिए इसे बैटल ऑफ झेलम भी कहा जाता है। ग्रीक लोग हैं वो इस रिवर को हाइडेस्पीज नाम दिया करते थे, इसलिए इसको ये बोला जाता है हाइडेस्पीज का युद्ध। ये पंजाब वाले एरिया में, पाकिस्तान का जो मॉडर्न एरिया है ये वही है। यहाँ पे दोस्तों पोरस का डिफीट हो जाता है, लेकिन पोरस की जो युद्ध करने की नीति थी वो काफ़ी ज़बरदस्त थी। मतलब जो इसने युद्ध किया वो काफ़ी करेज के साथ किया था।
पहले बोल दिया था इसको सरेंडर करने को, लेकिन सरेंडर नहीं किया पोरस ने। पोरस भी काफ़ी लंबा चौड़ा था, मतलब साढ़े छः फीट का जायंट आदमी था, बहुत ज़बरदस्त रूलर था। उसने गिव अप करने से मना कर दिया था। जो लड़ा था ना वो वो काफ़ी ज़बरदस्त तरीके से लड़ा था। इस बैटल में पूरा पंजाब वाला एरिया है वो चला गया था। सेना की बात करें दोस्तों तो alexander के पास तीस से चालीस हज़ार सेना थी, वहीं पोरस के पास बीस हज़ार सैनिक थे। दोस्तों नंद डायनेस्टी की तरफ इसने एक छोटी कोशिश की थी आने को, लेकिन नंद को क्रॉस नहीं कर पाया। उसकी सेना ने बगावत कर दी, उसकी सेना ने पूरी तरह से गिव अप कर दिया। alexander तो लड़ने को तैयार था, उसको तो कोई दिक्कत नहीं थी, क्योंकि उसकी सेना दस साल से बाहर निकले हुए थे। सोचिए दस साल से सैनिक राजा के साथ कितना लॉयल हैं। सैनिक बहुत बीमार हो गए थे, थक गए थे और वापस जाने की गुहार कर रहे थे। आर्मी ने गिव अप कर दिया था, उसी की वजह से alexander को भी अपना कैंपेन गिव अप करना पड़ा। दोस्तों ब्यास नदी के बाद में alexander टर्न हो गए थे, क्योंकि बहुत ज़्यादा होमसिक हो गए थे। उसके बाद में वो घर चले गए। बेबीलोन के अंदर उनकी मृत्यु हो गई 323 बीसी के अंदर। वहीं पे उन्होंने बोला था कैपिटल बनाना है बेबीलोन में। वहीं पे उन्होंने बहुत बड़ा साम्राज्य है जो कि बनाया था। जैसे ही इनकी मृत्यु हुई वहाँ पे यूरोप के अंदर सारे लोगों ने सिविल वॉर स्टार्ट हो गई, क्योंकि अब इतना बड़ा रूलर इनके पास नहीं बचा था जो कि इतने बड़े एम्पायर को संभाल सके। सोचिए दोस्तों, अगर 10-15 साल का गैप होता तो एक युद्ध होता alexander और चंद्रगुप्त मौर्य के बीच में। सोचिए कितना खतरनाक युद्ध होता। alexander बड़े थे और चंद्रगुप्त मौर्य 20 साल के करीब थे। कौन जीतता? एक तरह से इंडिया और पाकिस्तान का मैच होता है, वही कांटे की टक्कर देखने को मिलती। इसी को कंटिन्यू करते हुए हम आगे बढ़ेंगे। यदि वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।